Hello friends, welcome back to SKH classes. Friends, जितने भी स्टूडेंट जो कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती से संबंधित है, सभी स्टूडेंट वेट कर रहे हैं कि कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती का आखिर में Final Result जो है वो कब तक आएगा, क्योंकि Final Result को लेकर काफ़ी टाइम हो चुका है, स्टूडेंट वेट कर रहे हैं कि इसका जो Final Result है वो कब तक आएगा, कब तक फिर हमें ज्वाइनिंग जो है वो मिलेगी। तो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। फ्रेंड्स, मैंने वैसे आपको बता दिया कि सीनियर कम्प्यूटर अनुदेशक जो भर्ती है इसका जो रिजल्ट है वो आपका दिसंबर मंथ के अंदर आ जाएगा, लेकिन जो बेसिक कम्प्यूटर अनुदेशक भर्ती है इसके रिजल्ट को लेकर काफ़ी स्टूडेंट है, क्योंकि इसमें लगभग दस हज़ार जो है पोस्ट थी और जिसमें से सात हज़ार के अराउंड में स्टूडेंट जो यहाँ पे कंप्यूटर अनुदेशक, बेसिक कम्प्यूटर अनुदेशक भर्ती के Final Result को लेकर वेट कर रहे हैं। और स्टूडेंट के मन में बहुत सारे डाउट भी है Final Result को लेकर, जिसमें खासकर जो स्टूडेंट है वो इस बात को लेकर टेंशन में है कि इसकी कट ऑफ हाई जाएगी, यानी कि कुछ बढ़ेगी, जिसमें जनरल और ओबीसी कैटेगरी के जो स्टूडेंट है वो सोच रहे हैं कि उनकी फाइनल कट ऑफ पे इफेक्ट पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, आपके लगभग जो डाउट है वो इस वीडियो के थ्रू क्लियर हो जाएंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं दैनिक भास्कर जो है इन्होंने कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती की नियुक्ति को लेकर जो है यहाँ पे आवाज़ उठाई है, वो आप देख सकते हैं। चयनित कंप्यूटर अनुदेशक को पचास दिन बाद भी नियुक्ति नहीं, पचास दिन हो चुके हैं, उसके बाद में भी ज्वाइनिंग को लेकर कोई भी बात नहीं हो रही। प्रदेश के सरकारी विद्यालयों में कंप्यूटर शिक्षकों के रिक्त पदों के कारण विद्यार्थियों को परेशानी हो रही है, तो दूसरी ओर दस्तावेज सत्यापन के पचास दिन निकल जाने के बाद भी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने चयनित कंप्यूटर अनुदेशकों का अंतिम परिणाम जारी नहीं कर पाई है। इसके चलते विद्यालयों को कंप्यूटर शिक्षक नहीं मिल पा रहे हैं। दरअसल राज्य सरकार ने पहले विद्यालयों में संविदा पर दस हजार एक सौ सत्तावन कंप्यूटर शिक्षकों के पद भरने की योजना बनाई थी, लेकिन विरोध होने के बाद सरकार ने राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को ये भर्ती करवाने की जिम्मेदारी सौंपी। इसके बाद बोर्ड ने परीक्षा कराने के बाद चयनित अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन करा लिया, लेकिन अब दो महीने के बाद भी परिणाम जारी नहीं हो पाया है। इस भर्ती प्रक्रिया में पूरे उम्मीदवार नहीं मिलने के कारण तीन हजार से ज़्यादा कंप्यूटर शिक्षकों के पद खाली रह गए हैं, लेकिन परिणाम जारी नहीं होने के कारण नई भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हो पा रही। यानी कि यहाँ पे इन्होंने ये भी बताया है कि जो पोस्ट आपकी खाली रही है, यानी तीन हज़ार तक पोस्ट आपकी खाली है, उसके अलावा भी जब Final Result आपका आएगा तो उसमें कट ऑफ तो फ्रेंड्स नहीं बढ़ेगी। कट ऑफ का जो स्टूडेंट डाउट कर रहे हैं कट ऑफ बढ़ेगी, कट ऑफ तो आपकी नहीं बढ़ने वाली, लेकिन फ्रेंड्स ये कन्फर्म है कि जो स्टूडेंट यहाँ पे अपात्र घोषित किए जाएंगे वो तो बाहर होंगे ही।
जिन स्टूडेंट की यहाँ पे क्वालिफिकेशंस कंप्लीट नहीं है, एज जो लिमिट इन्होंने दे रखी है वो कंप्लीट नहीं है, उसके अकॉर्डिंग स्टूडेंट को बाहर किया जाएगा। बाकी जो स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि कट ऑफ बढ़ेगी, तो यहाँ पे कट ऑफ बिल्कुल नहीं बढ़ने वाली। तो यही है कि आपकी जो बची हुई पोस्ट है उसके अलावा भी कुछ जो स्टूडेंट जो स्टूडेंट सीनियर के अंदर सेलेक्ट होंगे उनकी वजह से, और बाकी जो पोस्ट खाली रहती है जो अपात्र घोषित किए जाती हैं उसकी वजह से जो सीट यहाँ पे खाली रहती है उसके अकॉर्डिंग मानकर चलो चार हज़ार तक, तीन हज़ार से लेकर चार हज़ार तक की आपकी, तो यहाँ पर जो बची हुई सीट रहेगी आपकी तीन हज़ार से लेकर अगर अपने माने तो चार हज़ार तक की सीट जो है उस पर वापस से आपकी भर्ती प्रक्रिया नई शुरू की जाएगी या फिर उसको स्थिरता से भरा जाएगा। ये सारी चीज़ें जो है आपका परिणाम जारी होने के बाद ही डिसाइड किया जाएगा, लेकिन अभी तक परिणाम जारी नहीं हो पाया, इसकी वजह से जो नई भर्ती प्रक्रिया है वो भी शुरू नहीं हो पा रही। साथ में ही फ्रेंड्स यहाँ पे राष्ट्रीय रोजगार संघ के जो अध्यक्ष है भरत बेनीवाल जी, उन्होंने बताया है कि आ, सरकार और भर्ती बोर्ड जल्द चयनित कंप्यूटर शिक्षकों का परिणाम जारी करें जिससे इन्हें जल्द नियुक्ति मिल सके और प्रदेश के विद्यालयों में पढ़ रहे विद्यार्थियों को कंप्यूटर की शिक्षा मिल सके। जल्द परिणाम जारी नहीं होता है तो आंदोलन का रास्ता अपनाना पड़ेगा। इन्होंने ये साफ कह दिया कि आंदोलन का रास्ता अपनाना पड़ेगा अगर यहाँ पे बेसिक कंप्यूटर और सीनियर कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती का Final Result जारी नहीं होता है तो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं दैनिक भास्कर जो है इन्होंने इस मुद्दे को उठाया है कम्प्यूटर अनुदेशक भर्ती के Final Result को लेकर, है ना, और साथ में ही नियुक्ति को लेकर। तो फ्रेंड्स ये क्लियर है कि जो सीनियर कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती है उसके अंदर जो स्टूडेंट है उनकी संख्या अगर अपने देखी तो कम है, है ना, दो सौ पचानवे के अराउंड में पोस्ट है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो आपका रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा वो होगा सीनियर कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती का। उसके बाद में बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती का जो रिजल्ट है वो यहाँ पे डिक्लेयर किया जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्योंकि जो सीनियर कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती है इसमें टोटल पोस्ट अगर अपने देखिए तो कम है और इसका जो रिजल्ट है इसकी संभावना है दिसंबर मंथ के अंदर आने की। वहीं पर जो बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती से संबंधित स्टूडेंट है लगभग सात हज़ार के अराउंड में स्टूडेंट है, तो यहाँ पे इनका जो रिजल्ट है वो लगभग पॉसिबिलिटी है जनवरी मंथ के अंदर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। साथ में ही फ्रेंड्स आप इस चैनल से जुड़े रहना। बेसिक और सीनियर कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती के रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो वो आपको इस चैनल के थ्रू मिलती रहेगी।